हालो फ्रेंट्स आज के इस वीडियो में हम एक प्रोग्राम बनाएंगे ये staff करेंगे हम इस्ट्रिंगे इंपुट देंगे और जैसे हम इस स्पेस के बटन को दबाएंगे तो हमारा रिजट्स हो हो जाएगा आप आप में कितने numbers दिये हैं characters के यानि string की length कितनी है इसका हम आज program बनाएंगे जो ज़्यादा मुश्किल नहीं है बस समझना है कि इसे साफ़ से work होता है मैं आपको step by step समझाता हूँ सबसे पहले directives लिखता हूँ मैं small k.data.cord data का use तो नहीं करना लेकिन लिख लेते हैं मैं so simple instructions देता हूँ फोड़ा इस तरफ कर लूँ ताके असानी के समझना है मैं moveah में 01 करता हूँ input लेने के लिए और interrupt करवा देता हूँ 21 यह क्या करेगा हम से एक input लेता हूँ मैं दिखा देता हूँ आपको what happened illegal strings wrong parameter okay हम यह जो चीज़ें हैं यहां पर नहीं दे सकते आपने इनको नोट तो कर लिया है मैं इनको मिटा लेता हूँ okay okay अब इसको okay so run एक input लेगा मैं ले देता हूँ okay एक input लेने के पाद यह हमारा program क्या हो जाता है बंद हो जाता है okay loop और यह चला जाए k पर k को मैं define कर देता हूँ अब क्या होगा कि यह मुझ से infinite input लेगा कितने infinite input लेगा क्योंकि फर्स टाइम यह एक input लेगा input लेने के बाद नीचे आएगा तो नीचे क्या है हमारा loop लगा हुआ है loop क्या करेंगा कि इसका label defined है कि यहां पे तो दुबारा यहां पे आ जाएगा फिर इंपूट लेगा फिर यहां पे लेबल लगा हुआ है फिर उपर चला जाएगा तो इससाब से यह करता रहेगा और यह infinite हो जाएगा मैं आपको दिखा देता हूँ okay run करता हूँ करने हैं कि हम जो input दे रहे हैं वो कितने characters हैं तो मैं इसके लिए क्या करता हूँ move हमारे dl register के अंदर मैं 48 move कर देता हूँ 48 क्यों move कर रहा हूँ मैं आसकी में दिखा देता हूँ आपको 48 कहां गया 48 48 का मतलब होता है 0 जानी मैंने dl register को zero sign कर दिया ठीक है उसके बाद मैं क्या करता हूँ इसको मैं कर देता हूँ dl register के अंदर रहेगा अब मैं एक input आया input आने के बाद मैं increment instruction लगाता हूँ कि bl में हो जाए increment अब मैं लगाता हूँ compare instruction compare किसे करेगी compare करेगी हमारा जो result है वो किसके अंदर पड़ा है AL के अंदर compare करेगी AL को ask की code हम space का देखेंगे कि space का ask की code क्या है space का यहां पे 32 ask की code है और अगर हम hexa की बात करें तो वहां पे 20 तो मैं यहां पे लेख देता हूँ 20 20 h 20 h का क्या मतलब है 20 h का मतलब है जो भी हम input देंगे वह तो हमारा AL register के अंदर store होता है input store in AL register जो भी हम input देते हैं इसके थुरू ठीक है वह हमारा AL register के अंदर जाता है सही है, AL register के अंदर input बढ़ा है हमने compare किया है 20 h से अगर वह input हमारा space के equal है अगर वह input हमारा space के equal है यह अगर हम space को दबाएंगे तो क्या होगा यह दोनों equal हो जाएंगे तो इसका control कहा जाएगा मैं इसका control नीचे define कर देता हूं यहां पर मैं label लगा देता हूं B और B को मैं define कर देता हूं इसके करता हूं अब B के अंदर मैं क्या करता हूं कि B के अंदर मैं move करता हूं DL register के अंदर DL को ताकि हम print कर पाएं और मैं move करता हूं AH के अंदर 02 service routine और इंटरप को काल कर रवाता हूँ 20 मिनेश अब बैसिकली होगा क्या कि हम इन इस्ट्रेक्षन से एक इंपूट देंगे इंपूट देने के पाथ हमने इंप्रीज कर दिया बिया रिजिस्स्रों के पास क्या वैलियू की दीरो और यह वैलियू हो जाएगी वन वैलियू होन हो गया तो क्या होगा jump equal जो statement है वो execute होगी और हमारा control इस दिगा पर आ जाएगा जो भी BL register के अंदर पड़ा होगा डियल इस रिजिस्टर के अंदर बार जाएगा और moveH02 instruction हमारी क्या करेगी कि जो भी BL register के अंदर पड़ा है उसको print करवा देगी लेकिन अगर वो equal नहीं हो रहा तो दोबारा क्या होगा इसका control है loop के पास आ जाएगा और loop दोबारा अपने label के पास जाएगा और label के पास जाने के बार दोबारा हम से input लेगा और यह काम repeat होता रहेगा तब तक जब तक हम space का button ना दबा आते हैं सो लेट्स चेक वन तू इक यू नीड इन ट्वंटी वन पूट सुग्स तू ओके मैं हर दफा यह error कर देता हूं पता नहीं क्यूं ऐसा क्यूं होता है यहां पे ट्वंटी वन एच्छाएगा अब चेक करते हैं वन तू और अब मैं space दबाता हूं देके 3 आ रहा है क्यूं से space आएगा तो वह आपको काउंट करके बता देगा कि टोटल कितने करेक्टर है राइट मैं दबारा एक दफा दबारा रन करता हूं थोड़ा सा इंपुट जालब देते हैं चक करते हैं तो हमारा result क्या आना चाहिए space को दमाऊंट 6 आना चाहिए तो 6 हमारा result आ रहा है आप space के इलावा कोई dollar sinus select कर सकते हैं आप inter की symbol उठा सकते हैं आप equal की symbol उठा सकते हैं वो आप पर depend करता है कि आप किसी साब की symbol को उठाएंगे so thank you for watching this video and Allah Hafiz